नमस्कार दोस्तों इस वीडियो में अपने बात करेंगे लोक देवता बाबा रामदेव जी से सम्मंदित ऐसे महतवपुन बिंदों के बारे में जिनसे परिक्षा में प्रशन पुछा जाता है तो चलिए शुरू करते हैं इन्होंने अपने निवास जैसलमेर जिले के पोकरण के पास रुनेच्चा नामक गाम वसाया जिसे वर्तमान में रामदेवरा के नाम से जाना जाता है इनके पिता तमरवंशी अज़माल जी और इनकी माता मेनादे या मेनादेवी जी थी तथा इनके बाई का नाम बिरमदेव था बाले अवस्ता में ही पोकरण के पास सातलमेर नामक स्थान पर बहरव नामक राक्षश का वद्ध रामदेव जी ने किया था बाबा रामदेव जी के गुरू बालीनाज जी थे बाबा रामदेव जी का जो विवाहा है नेतल दे जिने निहाल दे के नाम से जाना जाता है के साथ हुआ था बाबा रामदेव जी ने जाती पाती चुवाचूत उंस नीच का विरोध कर हिंदू मुस्लिम एकता स्थापित की रामदेवरा में रामदेव जी के समाधि स्थल पर विशाल मंदिर बना हुआ है और इसी स्थान पर बादरपद शुकल द्वित्या से एका दशी तक विशाल मेला भी लगता है यानि कि रामदेवरा में जो मेला लगता है वो कब लगता है बादरपद शुकला द्वित्या से एका दशी तक बाबा रामदेव जी के जो अन्य परमुख मंदिर है जोदपूर के पस्चिम में मसूरिय नामक पहाडी पर बना हुआ है बिरंटियां अजमेर में तथा सूर्ता खेडा चितोडगड में भी बाबा रामदेव जी का अन्य परमुख मंदिर है रामदेव जी को रामसा पीर के नाम से भी जाना जाता है रामदेव जी के मेले का मुख्य आकर्षन तेरह ताली नरत्य भी है जो तेरह ताली नरत्य है जो रामदेव जी के मेले लगते हैं उनमें क्या है आकर्षन का परमुक के अंदर है यह नर्थे जिसे छोटा रामदेवरा कहा जाता है वो वर्तमान में गुजरात राज्या में स्तित है रामदेव जी ने कामडिया पंथ की स्थापना की थी महतपुर्ण है प्रिक्षा की द्रश्टी से रामदेव जी के द्वारा कामडिया पंत की स्थापना की गई थी बाबा रामदेव जी ने डाली बाई को अपनी बहन बनाया जो एक मेगवाल जाती से समंद रखती थी बाबा रामदेव जी के पगलिये पुझे जाते हैं जो गाम में स्थित चबूत्रों पर बने आलिया में रखे जाते हैं रिखिया जो रामदेव जी के मेगवाल भगत होते हैं उन्हें रिखिया कहा जाता है बादरपद शुकल द्वित्या को बाबेरी बीज के नाम से बीज जाना जाता है बाबा रामदेव जी के मंदिरों को देवरा कहा जाता है इन मंदिरों पर सफेद या पंच रंग का दवज जिसे नेज्जा कहा जाता है उसको फहराया जाता है रामदेव जी ही एक मातर ऐसे देवता है जो एक कभी भी थे और इनके द्वारा 24 बाणियों की रजना भी की गई थी इनके जागरन को जम्मा भी कहा जाता है बाबा रामदेव जी के चमतकारी जीवन की गाथाओं का यशगान परच्चा में होता है किसमें होता है परच्चा में इनके जीवन की जो चमतकारी गटनाए है उनका यशगान होता है और बाबा रामदेव जी की आस्था में बत्तों के दवारा ब्यावले बांचे जाते हैं दोस्तों ऐसी ही डेली इंपोर्टेंट वीडियो के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और अगर आपको हमारी है वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इसे लाइक भी जरूर करें और अगर आपके कोई सुजाव हो तो वीडियो के नीचे कमेंट करना भी मत बूलिएगा आप सभी का बहुत बहुत दन्यवाद जै हिंद जै बारत